जारकन में बस पाने की अपनी पहली प्रत्याश्यों की सूची जारी भाजपा और कॉंग्रेस के लिए बड़ी चुनोती जा दोस्तों आपने विल्कुल सही सुना मैं उपराग मेंदर आप देख रहे है नैशनल चौपाल जारकन में तमाम 21 विदान सभा सीटों पर विदान सभा की चुना होने जा रहा है और दो चरणों में चुना होंगे सबसे पहले मददान 13 नवंबर को होंगे उसके बाद अगले चरण में 20 नवंबर को मददान होंगे और 23 नवंबर को नतीज आएंगे ऐसे में तमाम राजनेतिक पार्टी उट की अपनी दावेदारी है, जिस तरीके से लगातार अपनी रणीती को लेकर चुनावी मैदान में नज़र आ रही है ईंडिया गडबंदन के जरी एक बार जारकन की राजनीती के अंदर कहिमन सोरिन की दावेदारी समय के मुताबिक देखी जारी है ऐसे में अब देखना दिल्चस्प होगा कि बीजेपी अब इस बार विधान सभाचुनाओं में क्या कुछ कर दिखाती है लेकिन इन दोनों राजनीतिक पार्टी और एंडी और इंडिया गड़ बंदन के बीच बता दे बहुजन समाज पार्टी की भी कहने के दावेदारी समय के मुदाबिक देखने को मिल रही है बहुजन समाज पार्टी ने अपने प्रत्याशियों की पहली सूची जारी कर दिया है तमाम 24 प्रत्याशियों के नाम एक के बाद एक आपके साथ साजा करेंगे आखिर किन विधान सबाओ पर किन प्रत्याशियों को बसपा ने अपना उमिदवार बनाया है वो तमाम चीज़े एक के बाद एक आपके साथ रुबरू करेंगे तो ये लिस्ट है ये लिस्ट आपके सामने में हमने रख दिया है और इसके बाद एक तमाम विदानसभाओं को लेकर अब आपको जान करेंगे सबसे पहले विदान सबा की बात करेंगे तो ये है जामतला विदान सबा जामतला विदान सबा से बोजन समाज पार्टी ने श्री तरून गुपता इनको अपना प्रत्याशी बनाया है और ये उसके बाद बात करेंगे मधुपूर विदान सबा से तो मौमत जियावूल हक ब बहुजन समाज पार्टी सीधी सीधी टक कर लेगी उसके बाद अनुसूसित जाती की बात करेंगे ये शेडूल कास रिजर्व सीट है देवघर से जापस्री ज्यान रंजन इनको बस्पा ने अपना प्रत्याशी बनाया है उसके बाद बरकटा विदान सभा है यहां से रामगण विदान सभा काफी जादा एतियासिक है रामगण विदान सभा से बस्पा ने बिन्नु कुमार महतो इनको अपना प्रत्याशी बनाया है बिन्नु कुमार मन तो यह रामगण विदान सभा से बहुजन समाज पार्टी की कैंडिड होंगे उसके बाद बोकार विद अगली विदानसबा की बात करेंगे यह है टुंडी विदानसबा से मोतिलाल किसको बस्पा ने मोतिलाल किसको इनको अपना प्रत्याशी बनाया है बहर गोडा विदानसबा से सनत कुमार महतो बहर गोडा विदानसबा से बहुजन समाच पायटी के प्रत्याशी होंगे जमशेदपूर पच्छिमी जमशेदूर पच्छिमी से व्रंदावन दास यह बहुजन समाच पायटी के प्रत्याशी होने जा रहे है उसके बाद अगली विदान सबा की बात करेंगे इचागड विदान सबा से कल्यान चंदर सींग बसपा के केंडिडेट इचागड विदान सबा से उसके बाद सराय केला विदान सबा से रविंदर उराव उसके बाद तुरी सुंडी ये चाई बासा विदान सबा से तुरी समाज पार्टी के कैंडिडेट है परदेशी लाल मुंडा परदेशी लाल मुंडा मनोहरपूर विधान सबा से बसपा के कैंडिडेट सिसाई गर सिसाई विधान सबा से बता दे की बंदे कुमारतिर की बंदे कुमारतिर की ये सिसाई विधान सबा से होंगे उसके बाद विदानसभा की बात करेंगे तो अनूज कुंडेश्वर अनूज कुंडेश्वर यह सिमगेडा विदानसभा के प्रत्याची है और कोले विरा कोले विरा विदानसभा से शिवराज बढ़ाईक शिवराज बढ़ाईक किये कोले विरा विदानसभा से बहुजन समाच पार्ट के candidate है उसके बाद अगले विदानसभा की बात करेंगे विश्रामपूर विश्रामपूर विदानसभा से राजेश मैता अगले विदानसभा गड़वा विदानसभा से अजय कुमार चौधरी और भवनात पूर विदानसभा से पंकच कुमार तो अभी तक मैंने आपको तक्र पर बस्पा का ये कहना है कि तमाम 21 विधानसबा पर बस्पा तमाम विधानसबा पर अपने प्रत्याशी को चुनावी मैदान में उतारेगी फिलाल ये पहली लिस्ट है और 24 प्रत्याशी इन्हें पहली लिस्ट के अंदर दिखाई दे रहे है समय के मताबिक बता दे की जिस तरीके से पिछले विधानसबा चुनाओ की बात करेंगे तो बसपा से 2014 में बहुजन समाज पार्टी के माध्यम से एक विधायत भी जीत कराया था रोट परसंडेज भी काफी जादा बहतर था जिस तरीके से वहां पर बहुजन समाज पार्टी ने अपने मजबूती दर्च की एक सीट पर बहुजन समाज पार्टी ने 2014 में जीत दर् कि इन विदान सभा चुनाओं में खास तोरपा जारखन में बस्पा के माध्यम से क्या कुछ परिणाम निकल कराते हैं तेज तारीक को नतीजाएंगे और नतीजों के बाद ये पता पड़ेगा कि बस्पा का जो कहने कई पिछले बारी से इस बारी का जो परफॉर्मेंस है व लिख करा में कमेंड बॉक्स में ज़र्बता है बनाया नैशनल जॉपाल के साथ मिलते हैं वीडियो में तब तक लिए जैभी जैभी